नमस्कार दोस्तों, ये जो फोटो में आप देख रहे हैं दोस्तों, ये मध्य प्रदेश से है। एक लड़का स्ट्रीट में एक पोस्टर लेके खड़ा हुआ है। क्या लिखा है आप पढ़ ही सकते हैं, शादी के लिए सरकारी नौकरी वाली लड़की चाहिए, दहेज में दे दूंगा। वैसे काफी फनी लग रहा है दोस्तों, पर पोस्टर में जो लिखा है दोस्तों, इसमें सोचने वाली बात बहुत है। देखिए दोस्तों, हमारे देश में ये जो डाउरी सिस्टम प्रिवेलिंग है, ये समाज के लिए खतरा है, ये बात आप सबको मालूम है। वैसे गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी इंटरवेंशन हुआ है, पार्लियामेंट ने काफ़ी सारे एक्ट पास किया है डाउरी सिस्टम को प्रिवेंट करने के लिए, बट अनफॉर्चुनेटली अभी भी ये डाउरी सिस्टम प्रिवेलिंग है, ये बात आपको मालूम है। क्योंकि देखिए गवर्नमेंट का जो एक्ट है उसके हिसाब से डाउरी को प्रिवेंट किया हुआ है, पर अलग अलग फॉर्म में डाउरी दिया जाता है, है कि नहीं। जैसे कि वेडिंग गिफ्ट का अगर आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा इससे अच्छा तो डाउरी था, है कि नहीं। मतलब केवल नाम बदला है, तरीका बदला है, डाउरी तो अभी भी लोग दे भी रहे हैं, ले भी रहे हैं। कन्वेंशनली देखा जाएगा तो ये जो डाउरी सिस्टम है, ये लड़कियों का जो फैमिली है उनके लिए खतरा है, लड़कों के लिए प्रॉब्लम नहीं है। तो हमारे देश में क्या है कि लड़की वाले जो है लड़के वालों को डाउरी देता है। उल्टा आपने कभी नहीं सुना होगा। वैसे उल्टा भी एक सिस्टम है जिसे रिवर्स डाउरी बोलते हैं, जब लड़के वाले लड़की वालों को डाउरी देंगे। बट अनफॉर्चुनेटली हमारे देश में वही पुराने सिस्टम चल रहा है, लड़की वाले जो है लड़के वालों को डाउरी प्रोवाइड करता है। तो इस पोस्टर में जो लिखा है दोस्तों, इसमें सोचने वाली बात यह है दोस्तों, इस लड़के के बारे में मैं सोच रहा हूं, हो सकता है ये जो बंदा है ये सरकारी नौकरी के लिए ट्राई किया होगा और इन्हें सरकारी नौकरी मिला नहीं होगा, इनका एज अभी ओवर भी हो गया होगा। अब सरकार से पैसे लेने के लिए इनके पास एक ही ऑप्शन है, सरकारी नौकरी वाली लड़की से शादी कर लो, कम से कम फैमिली को तो सरकार से कुछ इनकम मिल जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है दोस्तों, आप सबको पता है हमारी सोसाइटी में एक ट्रेंड है कि लड़कियों का जो पेरेंट्स है वो ज्यादातर सरकारी नौकरी वालों को प्रीफर करते हैं। अब वो लोग क्या करें जिन्हें सरकारी नौकरी नहीं मिल पाया, जो एक मीडियोकर प्राइवेट जॉब कर रहा है, उन्हें भी तो शादी करना है। जैसे लड़कियों के पेरेंट्स का आशा रहता है कि उन्हें सरकारी नौकरी वाला लड़का चाहिए, वैसे लड़कों का भी तो हो सकता है ना, उन्हें सरकारी नौकरी वाली लड़की चाहिए। तो बस ये लड़का जो है अपना एक ओपिनियन बताया है, अपना एस्पिरेशन बताया है कि मुझे सरकारी नौकरी वाली लड़की चाहिए। लॉजिकली सोचा जाएगा तो एक तो ये डाउरी सिस्टम होना ही नहीं चाहिए, अगर है भी तो रिवर्स डाउरी सिस्टम होना चाहिए। क्योंकि जरा सोचिए दोस्तों, शादी के बाद लड़की जो है अपना घर छोड़कर लड़के के घर जाती है, तो एक तरफ उनकी अपनी फैमिली में जो जिंदगी थी वो लगभग खत्म ही हो गया। शादी के बाद कभी-कभी विजिट्स हो जाता है, वो अलग बात है। देखिए दोस्तों, कोई भी पेरेंट्स के लिए अपना बच्चा स्पेशल होता है, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो। जैसे कि बोलते हैं ना, पापा की परी या मम्मा का लाडला, जो भी है। अब एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद जब एक पेरेंट अपनी लड़की को शादी करवा के दूसरे घर भेजते हैं, इससे बड़ा दुखी बात तो है ही नहीं। ऊपर से उसके लिए उनसे पैसे भी ले। मैं अपना खुद का एक एक्सपीरियंस बताता हूं दोस्तों। दो तीन साल पहले जब मैं अपनी बच्ची को पहली बार स्कूल छोड़ के आया, it was her first day in school, तो ऑब्वियसली बात है वो रो रही थी, क्योंकि पहली बार वो घर से अलग होकर दूसरे कहीं पे जाकर बैठने वाली थी। ठीक है, वैसे स्कूल दो तीन घंटे के लिए था, दो तीन घंटे के बाद मुझे फिर से आकर बच्ची को पिकअप करना है।
और उधर जितने भी बच्चे थे ना वो सब रो रहे थे, क्योंकि सबके लिए एक फर्स्ट एक्सपीरियंस था वो। और जितने पेरेंट्स थे ना वो भी रो रहे थे। बाद में टीचर्स जो है हमें भगा दिया, बोला आप लोग इधर रहोगे बच्चे रोते रहेंगे, ठीक है। तो मैं वापस आया तो मुझे तब पता चला, तब तक मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा इमोशनल मोमेंट था वो। अब मैं सोच रहा हूँ दो तीन घंटे के लिए मेरी बच्ची को स्कूल छोड़ के आने में मेरा दिल बैठ गया, तो सालों बाद जब उसकी शादी होगी, जब वो घर छोड़कर चली जाएगी, तब मेरा क्या फीलिंग होगा। अब ये केवल मेरा फीलिंग नहीं है, जितने भी गर्ल चाइल्ड के पेरेंट्स हैं उन सबका फीलिंग यही होगा। अब डाउरी सिस्टम के बारे में कुछ लोगों का कहना यह है, डाउरी ले रहा है तो क्या हुआ, वो खुद के लिए थोड़ी ले रहा है, खुद को एंजॉय करने के लिए थोड़ी ले रहा है, फैमिली को सपोर्ट करने के लिए वो डाउरी दे रहा है करके। एक्चुअली this is rubbish. जितने भी मर्द हैं उसमें करीब 90% की जिंदगी का मकसद रहता है बड़े होकर शादी करना है, घर बसाना है वगैरह वगैरह। मतलब it's a must requirement for them कि उन्हें बड़े होकर शादी करना है, घर बसाना है। नाउ उनका जो मकसद है उसे पूरा करने के लिए एक लड़की का जो बाप है उन्हें अपनी जिंदगी का पूरी कमाई का एक अच्छा हिस्सा खर्च करना पड़ रहा है। How this can be logical, जरा सोच। वैसे रिवर्स डाउरी का मतलब क्या होता है? मतलब तो आप समझ गए होंगे, लड़के वाले जो है लड़की वालों को पैसे देना पड़ेगा, बेसिकली ब्राइड प्राइस देना पड़ेगा। वैसे देखा जाएगा तो ये सिस्टम भी हमारे देश में चलता है, but it is very limited to some tribes and communities. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल वागरी कम्युनिटी के बारे में आपने सुना होगा, इनके बारे में अक्सर न्यूज़ वगैरह आते रहते हैं। They are very skilled people, ठीक है। They are basically denotified nomadic people. Denotified nomadic people मतलब क्या होता है? नोमैडिक मतलब जो घूमते रहते हैं, बेसिकली एक जगह टिकते नहीं है, एक जगह से दूसरे जगह ये ट्रैवल करते रहते हैं। डी नोटिफाइड मतलब क्या होता है? देखिए डी नोटिफाइड ट्राइब्स के बारे में मैंने डिटेल में एक वीडियो बनाया था कुछ महीने पहले, आप Harshit Dwivedi नाम के साथ सर्च कर सकते हो। ये वो ट्राइब्स है दोस्तों जिन्हें ब्रिटिशर्स ने क्रिमिनल ट्राइब्स करके नोटिफाई किए थे, पर इंडिपेंडेंस के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उन्हें डी नोटिफाई किया, तो तब से इन्हें डी नोटिफाइड ट्राइब्स बोलते हैं, ठीक है। तो इनके कम्युनिटी में reverse dowry is a common practice. मतलब देखिए, the bride's family is paid amounts ranging from 25,000 to 5 lakh on the basis of bride's social background and physical appearance. तो एक ब्राइड का सोशल बैकग्राउंड क्या है, फैमिली बैकग्राउंड क्या है, फिजिकल अपीयरेंस क्या है, वो सब देख के एक प्राइस फिक्स हो जाता है, ठीक है। तो बेसिकली ब्राइड्स फैमिली को 25,000 से लेके 5 लाख तक का रिवर्स डाउरी देना पड़ता है ग्रूम को। और एक ट्राइबल कम्युनिटी है दोस्तों, बेरेला ट्राइब्स में, ये मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं। इनके बीच में भी ये ब्राइड प्राइस या फिर रिवर्स डाउरी वाला सिस्टम चलता है। पर इधर एक डिफरेंस है दोस्तों। देखिए, पहले मैंने बोला वागरी कम्युनिटी में क्या है, एक लड़की का फिजिकल अपीयरेंस, सोशल बैकग्राउंड, ये सब देके प्राइस फिक्स हो जाता है। पर इनके कम्युनिटी में उनका फिजिकल कैपेबिलिटी देखा जाता है, मतलब जो लड़की सबसे ज्यादा काम कर सकती है, खेत में काम कर सकती है, सबसे दूर से पानी लेके आ सकती है, उसके हिसाब से उनका प्राइस ऊपर नीचे हो जाता है। तो मेरा कहने का मतलब है, although it is very limited, reverse dowry system is also prevailing in our country. अब हम बात करेंगे कॉन्ट्रैक्चुअल मैरिज के बारे में। Now this contractual marriage is also a type of reverse dowry system जो आजकल देखने को मिल रहा है दोस्तों। इसमें क्या होता है ना, लड़का की फैमिली और लड़की की फैमिली दोनों के बीच में एक इनफॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है और लड़का का जो फैमिली है पैसे खर्च करते हैं लड़की की पढ़ाई के लिए, बेसिकली अब्रोड में जाके उसे पढ़ाई वगैरह करवाती है। अब पढ़ाई करने के बाद वो अब्रोड में सेटल हो जाएगा ना, इसके बाद वो लड़के को भी साथ में लेके जाएगा। तो basically it's an informal contract. लड़का का जो फैमिली है वो पैसे इसलिए पे करते हैं लड़की के लिए ताकि बाद में उनकी शादी हो जाएगा अपना लड़का से। तो मैंने बस एक एग्जाम्पल दिया, इस तरह के अलग-अलग इनफॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है आजकल फैमिलीज के बीच में, जिसमें लड़के का जो फैमिली है वो लड़की के लिए पैसे खर्च करते हैं शादी से पहले ही, ठीक है। तो ये कॉन्ट्रैक्चुअल मैरिज से रिलेटेड एक सैड इंसिडेंट हुआ था पंजाब का बरनाला में, आपने शायद सुना होगा। लवप्रीत करके एक लड़का ने इसी तरह पैसा खर्च किया था एक लड़की के लिए। बेसिकली उन दोनों की शादी होना था बाद में, और कॉन्ट्रैक्ट में ये लिखा हुआ था कि लड़का का जो फैमिली है वो पैसे खर्च करेंगे लड़की की पढ़ाई के लिए, ट्रैवल एक्सपेंसेस के लिए, पर जब उनकी पढ़ाई कंप्लीट हो जाएगा और एक फॉरेन कंट्री में जब उनका परमानेंट रेजिडेंसी मिल जाएगा तब उन्हें स्पाउसल वीसा के लिए अप्लाई करना है और हस्बैंड को भी साथ में लेके जाना है। पर बाद में हुआ क्या दोस्तों, शादी के बाद वो जो लड़की है वो अकेली चली गई, ठीक है। बाद में ये बंदा डिप्रेशन में आ गया और ये सुसाइड किया। तो कुल मिला के दोस्तों मैं ये नहीं कह रहा हूं कि रिवर्स डाउरी सिस्टम सही है, dowry system itself is bad, उसमें कोई डाउट नहीं है। पर देखिए ये जो खतरा जब दोनों साइड से रहेगा ना, तब ये इशू सोल्व होने का भी चांसेस है। जैसे कि दो कंट्रीज के बीच में जब बैलेंस ऑफ पावर रहेगा तब वो आपस में लड़ते नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है लड़ने से कोई फायदा नहीं है, दोनों का नुकसान ही होगा, एक दूसरे को हरा नहीं पाएंगे। तो बेसिकली ये जो डाउरी सिस्टम वाला मेनस है, ये जो खतरा है, जब दोनों साइड से रहेगा, मतलब लड़का की फैमिली और लड़की की फैमिली से रहेगा, तो हो सकता है ये सिस्टम ही खत्म हो जाए, है कि नहीं। तो भले हंसी मजाक में इस बंदे ने पोस्टर बनाया है, पर इसमें सोचने वाली बात भी बहुत है। तो इस बारे में आपका क्या ओपिनियन है, आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.